हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paramedical studies में। यह पार्ट टू है human skeleton system का। दोस्तों, पहले वीडियो में हम लोगों ने पूरा नोट्स ले लिया था human skeleton system का और उसके बारे में जान लिया था। कुछ चीज़ें रह गई थी जो हम पार्ट टू में डायग्राम के द्वारा कवर करने जा रहे थे। ये देखिए, यह एक bone होता है। मान लीजिए दोस्तों यह एक bone है, तो इस bone को हम लोग अच्छे ढंग से समझेंगे। ये bone जो होता है दोस्तों, ये थ्री लेयर में होता है, जो अभी आगे हम बताएंगे। ये देखिए, ये थ्री लेयर में होता है और जो ये बाहर की लेयर होती है वो बहुत कंपैक्ट होती है, जो प्रोटेक्शन का काम करती है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक ये कंपैक्ट होती है और साइड में जो होती है स्पंजी होती है। ये देखिए दोस्तों, साइड में जो है स्पंजी है। इसी में जो है ब्लड फॉर्मेशन होता है। जब हम लोग आपको ब्लड चैप्टर पढ़ाएंगे तब आपको बताएंगे कहाँ से कौन सा ब्लड फॉर्मेशन होता है और कहाँ से कौन कहाँ तक इसमें सीरीज चलती है जिससे ब्लड बनता है। ये हमारे शरीर की long bone में दोनों वाइट ब्लड सेल और रेड ब्लड सेल तथा प्लेटलेट्स भी बनती हैं। साइड साइड में जो होता है bone स्पॉन्जी होती है। ये देखिए दोस्तों, ये हो गया हमारा bone. ये देखिए बीच में जो है, बीच की लेयर को हम लोग बोलते हैं, सबसे बीच में जो है इस लेयर को बोलते हैं मेडुलरी कैविटी। इसी को bone मैरो भी बोलते हैं, इसी को मेडुलरी कैविटी भी बोलते हैं। मेडुलरी कैविटी पूरे को बोलेंगे और bone मैरो दो प्रकार के होते हैं, यहाँ से यहाँ तक, मतलब कि जहाँ पर वाइट ब्लड सेल फॉर्मेशन हो उसको बोलते हैं येलो bone मैरो, और जहाँ पर रेड ब्लड सेल फॉर्मेशन होता है उसको बोलते हैं रेड bone मैरो। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है, यहाँ प्लेटलेट्स तथा वाइट ब्लड सेल का फॉर्मेशन होता है। यही रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे शरीर में डिफेंस के लिए। और ये साइड का जो दोस्त bone होता है ये हल्का खुरदुरा होता है, बीच में बिल्कुल सेप्ट क्लियर होता है, तो इसको हम स्पॉन्जी बोल देते हैं साइड वाले को, और बीच में हम लोग कंपैक्ट bone बोलते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें एक सीरीज चलती है ब्लड बनने के, उसको बोलते हैं हीमोपोइसिस। ये हम लोग आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी देख लीजिए दोस्तों कहाँ कौन सा bone बनता है, सॉरी दोस्तों, कहाँ कौन सा ब्लड सेल्स बनते हैं। तो ये देखिए, इसमें जो है येलो ब्लड मैरो इसको बोलते हैं, इसमें वाइट ब्लड सेल्स बनता है, इसको रेड bone मैरो बोलते हैं जिसमें रेड ब्लड सेल्स बनता है। आगे देखते हैं दोस्तों, ये देखिए हमने bone को जो है एक स्टेट फॉर्म में रखे हैं, ये समझाने के लिए कि एपिफाइसिस, डायाफाइसिस और मेटाफाइसिस किसे बोलते हैं। जो दोस्तों ऊपर की पार्ट होती है और नीचे की पार्ट होती है उसको बोलते हैं एपिफाइसिस। देखिए दोस्तों दोनों तरफ एपिफाइसिस है, ऊपर और नीचे के पार्ट को एपिफाइसिस बोलते हैं, बीच की जो सेप्ट होती है उसको हम डायाफाइसिस बोलते हैं। ये देखिए दोस्तों बीच की जो सेप्ट है उसको डायाफाइसिस बोलेंगे और ऊपर और नीचे की दोनों एपिफाइसिस, अब बीच में इन दोनों को जोड़ता जो है डायाफाइसिस और एपिफाइसिस को, उसको मेटाफाइसिस बोलते हैं। ये देखिए दोनों तरफ मेटाफाइसिस है। ओके फ्रेंड्स, इसको हम यदि कट करके इसकी लेयर्स देखेंगे, हमने बोला था इसमें तीन लेयर्स होते हैं, तो ये देखिए दोस्तों सबसे बाहरी लेयर जो होती है जो प्रोटेक्शन का काम करती है उसको पेरियोस्टियम बोलते हैं। और सेकेंड लेयर जो होती है वो कंपैक्ट bone होती है। ये देखिए दोस्तों, और लास्ट लेयर जो होती है वो bone मैरो होती है जिसको मेडुलरी कैविटी बोलते हैं। इसी में ब्लड फॉर्मेशन होता है दोस्तों, इसी में ब्लड फॉर्मेशन होता है। ओके फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन इसकी बढ़िया नोट्स आपको फर्स्ट पार्ट में हमने दे चुके दे चुके हैं और उसको आप जाकर देख सकते हैं, तब दोस्तों ये बढ़िया ढंग से समझ में आएगा, या इसको देखने के बाद भी उसको आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और दोस्तों आप कोई भी दिक्कत हो, किसी के बारे में कोई वीडियो चाहिए तो आप लोग मैसेज कर सकते हैं, हम आपके लिए उस पर वीडियो बना देंगे। आइए दोस्तों अब skeleton system को देख लेते हैं। skeleton को देख के अब हम लोग देखेंगे किसको अपेंडिकुलर बोलते हैं, किसको एक्सियल बोलते हैं, ये सब हम लोग देखेंगे। और कहाँ कौन सी bone पाई जाती है यह भी हम देखेंगे और बढ़िया से समझेंगे। दोस्तों हम पहले ये बताएंगे कौन सा एक्सियल किसको बोलते हैं, अपेंडिकुलर किसको बोलते हैं। एक्सियल उसको बोलते हैं दोस्तों जो मोमेंट्स ना हो पाए, जहाँ मोमेंट्स परमिट ना हो पाए। जिसे ये देखिए, ये जो दोस्तों है इतना, ये ये सब एक्सियल में आता है दोस्तों। हमने फर्स्ट वीडियो में आपको बढ़िया से बताया है, उसमें जाकर देख सकते हैं। ये जो है यहाँ तक जो है एक्सियल में आता है। अपेंडिकुलर, अपेंडिकुलर उसको बोलते हैं जो हमें परमिशन दे दे मूवमेंट करने का, उसको अपेंडिकुलर कहते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे कि ये हैंड्स पूरा हो गया, इधर भी हैंड्स पूरा हो गया, और ये लेग, लेग पूरे हो गए, तो इसको बोलते हैं हम लोग दोस्तों अपेंडिकुलर।
ये देखिए दोस्तों, अपेंड अपेंडिकुलर ये टोटल हो गया नीचे की साइड, और ऊपर की साइड जो है हैंड दोनों अपेंडिकुलर हो गए, अपेंडिकुलर एक्सेस में आ रहे हैं। तो अब हम लोग इसमें जो होता है एब्डोमेन हमने बताया था, ये अपर एब्डोमेन होता है, ये लोअर एब्डोमेन होता है। हमने पहले वीडियो में डिस्कस किया था अपर एब्डोमेन में शोल्डर गार्डन और लोअर एब्डोमेन में पेल्विस गार्डन। ये होता है पेल्विस गार्डन, ये होता है शोल्डर गार्डन। शोल्डर गार्डन में स्केपुला और क्लेविकल आता है, पेल्विक गार्डन में पेल्विक bone आते हैं। दोस्तों पहले हम हेड की बात करेंगे। हेड में कितने bone होते हैं? हेड में टोटल उनतीस bone होते हैं, ये हम लोग जानते हैं दोस्तों। टोटल उनतीस bone होते हैं। ये जो सामने की bone होती है इसको बोलते हैं क्रेनियम, क्रेनियम बोलते हैं दोस्तों। और यहाँ से ऊपर जितनी होती हैं वे उनतीस bone होती हैं। हमने फर्स्ट वीडियो में बता दिया, उसमें बढ़िया नोट्स दिए हैं दोस्तों। फेस में जो होता है, फेस में जो होता है दोस्तों चौदह bone होते हैं और हेड में जो होता है आठ bone होते हैं दोस्तों। और ईयर में जो होता है दोस्तों, यहाँ पर जो ईयर में होता है वे तीन इधर और तीन इधर होते हैं दोस्तों, टोटल छः हो जाएंगे। एक हाइवाइड bone होता है यहाँ पर जो होता है दोस्तों नीचे की तरफ, हमारा मुंह बंद और खोलने में जो मदद करता है उसको बोलते हैं एक bone ये होता है। टोटल दोस्तों उनतीस bone हो जाते हैं। फेस में हमारे जो होते हैं चौदह bone होते हैं, ऊपर जो होते हैं आठ bone होते हैं और एक हाइवाइड और तीन तीन एयर में। ये देखिए दोस्तों, ये एक्सियल की बात हो रही है और आप फर्स्ट वीडियो जब देखेंगे तो आपको बहुत बढ़िया समझ में आएगा। ये देखिए हमने बहुत बढ़िया ढंग से बता दिया है कहाँ कितने bone पाए जाते हैं। अब बात करेंगे हम लोग ribs की। ये देखिए यहाँ पर दोस्तों जो ऊपर की एक bone होती है उसको हम लोग बोलते हैं sternum. एक sternum होती है दोस्तों, बाकी बारह पेयर्स जो होते हैं वे ribs होते हैं। ट्वेल्व इधर, ट्वेल्व इधर, एक sternum होती है दोस्तों। लास्ट दो बोन्स जो होते हैं दोस्तों, ये देखिए लास्ट दो bone होती है वो एयर में फ्लैट करती है, फ्लैटिंग करती है, sternum से नहीं जुड़ी होती है। ये बात आप लोग बढ़िया से ध्यान रखिएगा दोस्तों। टोटल बारह दूना चौबीस, एक पच्चीस bone होती है दोस्तों, एक sternum और चौबीस ribs, पच्चीस bone होती है दोस्तों। ये भी जो है एक्सियल में ही आता है। अब बात करेंगे दोस्तों हम लोग अपर लिम्ब की। ये दोनों अपर लिम्ब में आते हैं हैंड दोस्तों। अपर लिम्ब की बात करने से पहले हम आपको बताए थे कि जो हमारा skeleton system है वो दो चीज़ से मिलकर बना है, एक bone और दूसरा कार्टिलेज। तो आइए दोस्तों हम बता दें कार्टिलेज का काम क्या होता है। कार्टिलेज जो होता है दोस्तों bone के बीच में होते हैं, जहाँ दो जॉइंट होते हैं या मोर जॉइंट हो, जो भी हो, वहाँ पर कार्टिलेज होते हैं। और कार्टिलेज जो होते हैं दोस्तों मोमेंट और फ्रिक्शन को कम करने का वर्क करते हैं और skeleton system को बनाने में हेल्प करते हैं। जैसे ये देखिए दोस्तों, दो जॉइंट्स हैं तो बीच में जो प्रेजेंट है इसको कार्टिलेज बोलते हैं। ये देखिए कार्टिलेज इसमें प्रेजेंट है, ये देखिए, ये देखिए, ये सब कार्टिलेज हैं दोस्तों। ओके, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम बात करेंगे अपर लिम्ब। अपर लिम्ब में हम लोग पहले देखेंगे हैंड में। हैंड में जो दोस्तों सबसे ऊपर जो होता है ये bone, इसको हम लोग बोलते हैं ह्यूमरस। ये देखिए दोस्तों यहाँ से यहाँ तक ये ह्यूमरस है। उसके बाद अंदर की तरफ जो होता है, ये याद करने का तरीका होता है दोस्तों, अल्ना होता है, बाहर की तरफ जो होता है वो रेडियस होता है। एक चीज़ दोस्तों याद रख लेना, शरीर के जो अवे फ्रॉम the body होता है उसको लेटरल बोलते हैं, और, ए, और शरीर के इन तरफ जो जाते हैं उसको हम लोग मीडियल बोलते हैं। तो ये मीडियल साइड हो गया, ये लेटरल साइड हो गया। ओके दोस्तों, अब देखिए ये एक ह्यूमरस हो गया, एक अल्ना हो गया, एक रेडियस हो गया। उसके बाद दोस्तों हमने बताया था, ये देखिए कार्पल्स, इसको कार्पल्स बोलते हैं दोस्तों। और उसके बाद मेटाकार्पल्स यहाँ होते हैं, ये मेटाकार्पल्स, इसमें बढ़िया दोस्तों दिखाया नहीं है। फिर फ्लेंजिस, ये हो गया दोस्तों कार्पल्स, फिर उसके बाद मेटाकार्पल्स, फिर उसके बाद फेलेंजिस।
ओके दोस्तों, सॉरी दोस्तों, हमने ध्यान नहीं दिया, आपका जो वीडियो बन रहा था वो हल्का कट हो रहा था और लाइट भी कम थी, तो इसके लिए सॉरी दोस्तों। लेकिन अब फिर से हमने सेटअप कर लिया है, अब आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा। ये देखिए दोस्तों, ये हो गया फेलेंजिस। फेलेंजिस टोटल होते हैं चौदह। ये देखिए हम लोग गिनते हैं एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। ये जो दोस्तों मेटाकार्पल्स होते हैं, मेटाकार्पल्स होते हैं उसको सबसे अच्छा तरीका है याद करने के लिए, जितनी उंगलियां होती हैं उतनी मेटाकार्पल्स होते हैं। ये होते हैं मेटाकार्पल्स दोस्तों, ये होते हैं कार्पल्स। कार्पल्स टोटल होते हैं आठ, मेटाकार्पल्स होते हैं पाँच और फेलेंजिस होते हैं चौदह। अंगूठे में जो होते हैं दोस्तों, अंगूठा में दो ही होता है, एक दो, बाकी सब में एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। बस अंगूठे में जो होता है वो केवल दो होते हैं। तो टोटल कितने हो गए दोस्तों, चौदह। तो आइए हम लोग देख लेते हैं अपर लिम्ब में। अपर लिम्ब एक ह्यूमरस, एक अल्ना, एक रेडियस, आठ कार्पल्स, पाँच मेटाकार्पल्स, चौदह फ्लेंजिस। टोटल दोस्तों देखते हैं कितना होता है। टोटल तीस होते हैं दोस्तों, दोनों मिलाकर दो तीन आठ तीन ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह चौदह तीस, टोटल मिलाकर दोस्तों सिक्सटी हो जाते हैं अपर लिम्ब के हैंड में। अब हमने बताया था दोस्तों आपको शोल्डर गार्डल, शोल्डर गार्डल जो होता है उसमें क्लेविकल bone आते हैं और स्केपुला आते हैं। तो दो देखिए दोस्तों क्लेविकल bone है, दो स्केपुला है। ये देखिए दोस्तों, दो स्केपुला दो क्लेविकल। आई होप आप लोग समझ रहे होंगे दोस्तों। तो इसको भी ऐड कर लीजिए इसी में, फोर bone और ऐड कर लीजिए दोस्तों, दो क्लेविकल दो स्केपुला, चौंसठ हो गए दोस्तों, जो कि ये एक्सियल में आते हैं क्लेविकल और स्केपुला, लेकिन हमने ले लिया है इसको। टोटल चौंसठ bone हो गए। अब बात करेंगे हम लोग वर्टिब्री। ये देखिए दोस्तों वर्टिब्री है, इसमें टोटल छब्बीस bone होते हैं दोस्तों। वर्टिब्री में टोटल छब्बीस bone होते हैं। ये देखिए दोस्तों ये वर्टिब्री है, ये जब चाइल्ड में होता है दोस्तों तो ये तैंतीस होते हैं, लेकिन जब एडल्ट होता है चाइल्ड तो उसमें कुछ bone फ्यूज्ड होकर छब्बीस हो जाते हैं। आइए दोस्तों हम इधर समझाते हैं आपको थोड़ा सा स्पेस पे। ये मान लीजिए आपका वर्टिब्री है, ये देखिए दोस्तों, ये मान लीजिए आप फॉर एग्जांपल वर्टिब्री है आपका। ओके फ्रेंड्स, तो ऊपर से जो सात होते हैं उसका नेम होता है सी वन सी टू, अलग अलग नेम होता है सर्वाइकल जिसको टोटल बोलते हैं। ये दोस्तों सात होते हैं, सात नंबर तक होते हैं। फिर उसके बाद जो होता है दोस्तों थोरैकिक होता है, जिसको T one T two three T twelve तक हम लोग प्रेजेंट करते हैं। ये देखिए दोस्तों थोरैकिक होता है दोस्तों। ये देखिए ये टोटल ट्वेल्व पेयर हो, सॉरी दोस्तों ट्वेल्व होते हैं। उसके बाद जो होता है पाँच एल वन एल टू करके एल फाइव तक होता है, जिसको हम लुम्बर बोलते हैं। ये पांच होते हैं bone. उसके बाद जो होते हैं सिक्रल होता है दोस्तों, सॉरी दोस्तों सिक्रम होता है। ये जो होता है ये एक होता है, ये पहले पांच रहते हैं। यहीं पर जो bone होता है एडल्ट होने पर, चाइल्ड के बाद जब चाइल्ड एडल्ट होता है तो वो फ्यूज होकर एक bone बन जाता है। उसके बाद लास्ट में जो है कोकिक्स होता है, ये दोस्तों फोर होता है, बाद में फ्यूज होकर एक बन जाता है। यही दोनों फ्यूज होकर जो होते हैं तैंतीस bone से छब्बीस bone में हो जाते हैं। ये देखिए दोस्तों टोटल छब्बीस हो जाएंगे, टोटल छब्बीस हो जाएंगे। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये, ये जो होता है लोअर एब्डोमेन होता है, इसको पेल्विक गार्डन बोलते हैं। ये जो bone होते हैं इसको बोलते हैं पेल्विक bone. दो bone यहाँ पर आप और ऐड कर लीजिए, टोटल हो गए आपका छाछठ bone. छाछठ bone हो गए हैं यहाँ पर, हमने ये देख लिया। और छब्बीस bone हो गए आपके वर्टिब्री में। और स्कल में हमने देख लिया टोटल उनतीस bone है। और हमारे ribs में देख लिया टोटल पच्चीस bone है। अब बचा लोअर लिम्ब दोस्तों, आइए इसे भी देख लेते हैं। बहुत ही आसान है दोस्तों। ये देखिए हमारे शरीर की सबसे long bone जिसको हम लोग बोलते हैं फीमर। हमारे अपर लिम्ब की सबसे long bone दोस्तों ह्यूमरस होती है, और लोअर लिम्ब की सबसे long bone जो होती है फीमर होती है, और पूरे बॉडी की भी सबसे long bone जो होती है वो फीमर होती है। ओके दोस्तों, ये देखिए एक जो हो गया फीमर हो गया, ये देखिए कार्टिलेज लगे हैं मोमेंट के लिए भी, और फ्रिक्शनलेस, फ्रिक्शनलेस करता है मोमेंट के समय हमारे बॉडी को म्यूकेशन प्रोवाइड करता है। ये देखिए दोस्तों एक हो गया ये, ये जो वेट को अपने में एब्जॉर्ब करता है और सॉफ्ट लगने से रोकता है और मोमेंट में हेल्प करता है, इसको बोलते हैं दोस्तों पटेला, इसको पटेला बोलते हैं दोस्तों। ये भी एक होता है। उसके बाद देखिए दोस्तों ये बाहर की तरफ जो होता है उसको बोलते हैं फिबुला, फिबुला बोलते हैं दोस्तों। जो अंदर की तरफ होता है उसको टिबिया बोलते हैं। ये भी एक एक होते हैं दोस्तों। उसके बाद ऊपर देखिए दोस्तों ये कार्पल्स था, ये मेटाकार्पल्स थे, सेम उसी तरह ये टार्सल्स हो जाएंगे और ये मेटाटार्सल्स हो जाएंगे। टार्सल्स की संख्या जो होती है ये जो हो गया मेटाटार्सल्स। टार्सल की संख्या जो होती है सात होती है और वहाँ पर कार्पल्स की संख्या जो था आठ था। इस तरह कंपैरिजन करके पढ़ेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। टोटल दोस्तों तीस bone ही होना है अपर लिम्ब के हैंड में और लोअर लिम्ब के पैर में, पैर में। यहाँ पर भी तीस होना है, यहाँ पर भी तीस होना है। यहाँ पर कार्पल्स आठ हैं, यहाँ पर टार्सल्स सात हैं, लेकिन एक यहाँ पर टिबिया बढ़ गया है, इसीलिए यहाँ पर सात bone है, इसीलिए नहीं है, लेकिन हाँ ये बोल सकते हैं समझने के लिए, हम लोग याद रहने रखने के लिए। और उसके बाद देखिए दोस्तों मेटा मेटाकार्पल्स यहाँ पर देखिए दोस्तों मेटाकार्पल्स पाँच हैं, तो यहाँ पर भी मेटाकार्पल्स जो हैं दोस्तों पाँच रहेंगे। फेलेंजिस सेम उसी तरह एक दो, ये मेटाकार्प मेटाकार्पल्स हो गए, सॉरी दोस्तों मेटाटार्सल्स हो गए। यहाँ पर देखिए एक दो, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, टोटल चौदह फ्लेंजिस हैं दोस्तों, चौदह टोटल ऐड करेंगे तो हम लोग पाएंगे तीस, चौदह पाँच सत, चौदह पाँच उन्नीस, सात छब्बीस, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस और तीस। टोटल टू पेयर्स हैं दोस्तों, इस साइड भी और इस साइड भी। तीस गुणे दो कर देंगे, टोटल हो जाएंगे साठ। तो हम लोगों दोस्त हम लोग दोस्तों देख लिए कि साठ bone मिलते हैं टोटल दोनों पैरों में, और दोनों हाथों में जो है साठ bone मिलते हैं। स्कल में जो है उनतीस bone मिलते हैं, कान में तीन तीन bone मिलते हैं, फेस में चौदह, आठ स्कल में, वर्टिब्री में छब्बीस एडल्ट में, तैंतीस चाइल्ड में, ribs में ट्वेल्व पेयर मतलब चौबीस bones ribs होते हैं, एक sternum होता है। ये humerus, ulna, radius, carpals, metacarpals, phalanges लेकर तीस bone होते हैं, इधर भी तीस bone होते हैं। ये जो होते हैं पेल्विक दो bone होते हैं। और ये देखिए दोस्तों फीमर, टिबिया अंदर है तो टिबिया, बाहर है पटेला। ये सॉरी दोस्तों, दोस्तों सॉरी, ये होता है पटेला, ये होता है फेबुला, ये होता है टिबिया। ये देखिए दोस्तों टोटल हमने आपको skeleton system में bone कौन कहाँ है ये हमने बता दिया। अब एक बार आप लोगों का डाउट क्लियर करते हुए आपको ये दिखा देते हैं ऐड करके। ये देखिए सिक्सटी bone जो है आप लोअर पार्ट में सिक्सटी bone है टोटल दोनों पैरों में, अप और टू लेग्स, टू हैंड में जो है सिक्सटी है। ओके दोस्तों, और सिक्स, सिक्स bone जो है दो पेल्विक और दो पेल्विक bone और दो स्केपुला bone और दो clavicle bone, total six bone जो है ये हो गए। और ट्वेंटी नाइन bone जो है हेड में हो गया, ट्वेंटी फाइव जो है, ट्वेंटी फाइव जो है ribs में हो गया, चेस्ट में। ओके दोस्तों, जब हम इसको ऐड करेंगे टोटल हमको मिल जाएगा दो सौ छः bone. ओके दोस्तों, ये देखिए दो सौ छः bone. इस तरह देखिए दोस्तों, जैसे ये हो गया human skeleton system. ये आप लोग दोस्तों फर्स्ट पार्ट में देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छा नोट्स हमने दिया है। Human skeleton system दो पार्ट में होता है, एक्सियल, अपेंडिकुलर। एक्सियल जो होते हैं दोस्तों वो टोटल होते हैं अस्सी होते हैं दोस्तों, और अपेंडिकुलर जो होता है एक सौ छब्बीस होता है। टोटल ऐड करेंगे तो हम लोग दोस्तों पाएंगे दो सौ छः bone. I hope आप लोग इस डायग्राम के द्वारा बढ़िया सा समझ लिए होंगे, और आप लोग हमारा support करते हुए वीडियो देखेंगे। ये दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी दिक्कत हो दोस्तों, आप लोग मैसेज करके उस वीडियो को आप लोग बनाने के लिए हमको बोल सकते हैं। हम आपको वो वीडियो बहुत ही अच्छे ढंग से बनाकर प्रोवाइड करेंगे। अब दोस्तों ये देखने के लिए ये देखिए दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। ये देखिए इसमें नाम लिखे हैं, इसको याद करने के लिए, ये याद करने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों, इसको याद कर लीजिएगा। बाकी ये तो बता ही दिए हैं कौन सा bone कहाँ मिलता है। ये देखिए दोस्तों, फिर से एक बार बोल रहे हैं दोस्तों, जो जॉइंट के बीच में होते हैं उसको कार्टिलेज बोलते हैं, और जो हम लोग मूवमेंट कर सकते हैं उसको अपेंडिकुलर एक्सेस या अपेंडिकुलर bone बोलते हैं, और जो जिसका हम लोग मूवमेंट नहीं कर सकते हैं, फ्रीली मूवमेंट नहीं हो सकता, उसको हम लोग एक्सियल बोलते हैं। एक्सियल जो होता है, एक्सियल जो होता है टोटल अस्सी होते हैं, और अपेंडिकुलर जो होता है वो एक सौ छब्बीस होते हैं। ये देखिए दोस्तों, हम आप लोगों को इसमें हम दिखा भी सकते हैं अपेंडिकुलर कितने होते हैं। ये देखिए जो दोस्तों, अपेंडिकुलर में ये हो गया दो स्केपुला, दो स्केपुला, दो क्लेविकल और तीस तीस हैंड में साठ और छः छाछठ bone इधर हो गए दोस्तों, और साठ bone इसमें देखिए दोस्तों, तीस तीस साठ bone और तीस तीस साठ bone, टोटल एक सौ बीस bone हो गए। और दो ये हो गया पेल्विक, दो स्केपुला और दो क्लेविकल, टोटल लेकर हो जाएगा एक सौ छब्बीस bone दोस्तों। अब फिर उसके बाद जो है स्कल में होते हैं उनतीस bone, ribs में होते हैं पच्चीस। ये देखिए दोस्तों, स्कल में उनतीस, ribs में पच्चीस, उनतीस और पच्चीस। और दोस्तों वर्टिब्री जो होता है, वर्टिब्री, वर्टिब्री में जो होता है दोस्तों टोटल छब्बीस bone होते हैं। इसको हम लोग ऐड करेंगे तो दोस्तों आएगा एट्टी। ये एक्सियल होता है। ओके दोस्तों, ये देखिए हमने यहाँ पर पहले ही बता दिया है, एक्सियल में अस्सी है, यहाँ पर एक सौ छब्बीस होते हैं। ये दोस्तों देख लीजिए फिर से, ये जो होता है sternum होता है, इसी से ये ribs जुड़े होते हैं। लास्ट के दो जो bone होते हैं ये नहीं जुड़े होते हैं sternum से। ये देखिए दोस्तों, ये दो bone नहीं जुड़े होते हैं। ओके दोस्तों, I hope आप लोगों को बहुत अच्छे ढंग से समझ में आया होगा। और बहुत बहुत support करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।